जय श्री कृष्णा सभी को मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो आ गई थी मैं छत पे और देखिए कितनी प्यारी बिल्ली का बच्चा बैठा हुआ है और ये है अदरक। और उसके बाद मैंने छत पे कुछ गिलकियाँ तोड़ी है, कुछ हार्वेस्टिंग की थी। तो ये दो गिलकी लगी हुई थी छत पे और दोनों थोड़ी सी कड़क होने लगी थी तो बस मैंने इनको तोड़ लिया है। और इस बार छत पे क्या सब्ज़ियाँ बहुत कम लगी है, बस फूल ज़्यादा लगे और फूलों की तो देखिए बाहर है मेरी छत पे, कितने सारे फ्लावर ही फ्लावर है। ये देखिए कितने लगे हैं। ये वाला तो मुझे सबसे ज़्यादा सुंदर लगता है इसका फूल, और बहुत सारे फूल ही फूल लगे हुए थे। और बस मैं, और देखिए दो तीन दिन बाद पहले थोड़ा मौसम ख़राब हुआ था और बहुत बारिश हुई थी, तो ये पौधे इस तरह से आड़े पड़ गए हैं, नहीं तो ये इतने सुंदर दिख रहे थे। और देखिए आधे आड़े पड़ने पे इनकी हालत कैसी दिख रही है, फिर भी फूल तो फूल है भाई। और उसके ये देखिए ये सबसे फेवरेट फूल है और कितना सुंदर दिख रहा है, बिल्कुल गुलदस्ते की तरह दिख रहा है ये फूल। और ये ये भी देखिए बहुत सुंदर फूल लगे हुए हैं। और एक और पौधा है मेरे पास गुड़हल का, तो वो दूसरी साइड में रखा हुआ है। और एक लौकी लगी थी, लेकिन इसको मैंने अभी नहीं तोड़ूंगी, दो चार दिन बाद तोड़ूंगी। और सारे पौधे आड़े पड़ गए हैं बिल्कुल, अब देखते हैं। और ये दो मिर्ची लगी है, अचार वाली मिर्ची है, जो लाल मिर्च का अचार बनता है वो है। और बस अब आज मुझे जाना है पार्लर, तो मैं बस थोड़ा सा वीडियो शूट करके, और देखिए कितने सुंदर फूल है ये भी। मैं आ गई थी नीचे, तो मैं जब छत पे गई थी तो साजा बना के गई थी। और ये खींच भी बोलते हैं इसको, मक्के का साजा बोलते हैं इधर मालवा में, और खींच भी बोलते हैं। और बस आज मैंने भोजन में यही बनाया है और इसको मैं बस अब परस दूंगी। तो सबसे पहले तो हम इसी का भगवान जी को भोग लगा देंगे और उसके बाद में वही थाली में मैं फिर इनको दे दूंगी या हम लोग खा लेंगे। तो इसको तेल के साथ खाया जाता है और कोई कोई घी से भी खाते हैं, लेकिन हम लोग तेल से ही खाते हैं इसको। और इसकी फुल रेसिपी मेरे चैनल पर है। तो देखिए बस ये तुलसी रखी मैंने और भगवान जी को भोग लगा दिया है। और इसके बाद हम थोड़ा भोजन वगैरह करेंगे।
तो देखिए, मुझे गुड़ की याद आ गई थी तो फिर मैंने कहा थोड़ा सा गुड़ भी मैं ले लेती हूँ और बस इसमें मैंने थोड़ा सा गुड़ भी रख लिया है। और आज ज़्यादा भोजन नहीं बनाना था तो बड़ा अच्छा लग रहा था, क्योंकि मुझे पार्लर में आज टाइम लगने वाला है। कम से कम मुझे दो घंटे के करीब लगेंगे। लगेंगे क्या मैं वॉइस कर रही हूँ? तो लगे हैं और देखिए मेरे बालों की
देखिए ऐसे बाल है ये बिल्कुल। वो अब देखना थोड़ी जब ये सब कुछ हो जाएगा, ये क्या क्या कर रही है मुझे नहीं पता है कि ये क्या क्या कर रही है। और उसके बाद फिर मैं अपने बालों का जो है पूरा बताऊँगी। तो देखिए कितने बढ़िया क्या क्या कुछ कुछ क्या स्पा बोलते हैं ना इसको? हाँ तो ये स्पा कर रही है है ना? ऐसे ही बोलते हैं क्या मधु? हाँ और अभी क्या वो ये ये इससे भी करवाऊँगी। <laughs> ये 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 इससे। और मुझे नाम वाम पता नहीं रहता ना, मैं बस तो ये सब लोग मेरी हँसी भी उड़ाते रहते हैं और फिर मैं इनसे ही बोलती भैया ऐसा कर दो, भैया वैसा कर दो, तो बस करती रहती है।
और फिर देखिए ये स्पा और स्ट्रेट जो बोलते हैं वो करने के बाद बालों का लुक कितना बढ़िया हो गया है और इतने सुंदर दिख रहे थे ना मेरे बाल, लग ही नहीं रहे थे कि पहले कैसे थे। और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री कृष्णा।